Hello guys, welcome to my channel. दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिसके द्वारा आप क्रेडिट कार्ड से डायरेक्ट अपने बैंक अकाउंट के अंदर पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल सच है, बिना किसी चार्जेस के। जी हाँ, लेकिन दोस्तों आपको कब और कैसे इस्तेमाल करना है इसे, इसके क्या क्या दोस्तों एडवांटेज रहने वाले हैं, क्या क्या डिसएडवांटेज रहने हैं, फुल डिटेल में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों, आप अगर चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब दोस्तों बात करते हैं कि ऐसा किस तरीके से किया जा सकता है। दोस्तों एक एप्लीकेशन है स्नैप पे, जिसे दोस्तों आप काफ़ी आसानी से जो है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और काफ़ी रेपुटेड कंपनी है और काफ़ी सारे इसके दोस्तों आपको डाउनलोड्स भी मिल जाएंगे। तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा जब आप इसे इंस्टॉल कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपने क्लिक करना है यूटिलिटी पेमेंट्स पे। जी हाँ दोस्तों, यूटिलिटी पेमेंट्स पे आपने जाना है और इस पेमेंट्स पे जाने के बाद दोस्तों आप आगे अपना प्रोसेस कर सकते हैं। इसके अंदर दोस्तों आपने जो है पहले अपना, मैंने तो जैसे अकाउंट ऐड किया हुआ है, अगर आप करना चाहें तो दोस्तों आप जो है बेनिफिशरी अकाउंट के अंदर जो है ऐड न्यू पे क्लिक करके आप इसको काफ़ी आसानी से अपना अकाउंट जो है ऐड कर सकते हैं जिस पे आप पैसे ट्रांसफ़र करने के बारे में सोच रहे हैं। इसके बाद दोस्तों ये जैसे सारे के सारे जो नया अकाउंट है दोस्तों आपने इसके अंदर डाल देना है और उसके बाद दोस्तों आपने चूज़ करना है पेमेंट मेथड। दोस्तों पेमेंट जो मेथड आपने चूज़ करना है दोस्तों, आपको वीज़ा, मास्टर कार्ड, जो भी आपका क्रेडिट कार्ड है दोस्तों आप वो चूज़ कर सकते हैं। इसका दोस्तों कोई चार्ज नहीं लगता वीज़ा के थ्रू। दोस्तों अगर रुपे कार्ड आप यूज़ करते हैं, कोई और कार्ड यूज़ कर रहे हैं तो हो सकता है कुछ चार्जेस लग रहा हो, लेकिन दोस्तों वीज़ा पे दोस्तों इसका कोई भी चार्जेस नहीं है। आप दोस्तों चेक कर सकते हैं। अगली बात आती है कि दोस्तों क्या ये सेफ़ है। दोस्तों हंड्रेड वन परसेंट सेफ है और कितना समय लगता है वो भी दोस्तों आपको मैं इस वीडियो में बता दूं कि दोस्तों इसके अंदर दोस्तों जो समय लगने वाला है वो लगभग जो है एक दिन लगता है। चौबीस घंटे के अंदर अंदर आ जाते हैं और वो बाकायदा जो है प्रॉपर आपको बताते हैं कि आपके पैसे कब और कैसे सेटलमेंट किए जाएंगे। दोस्तों आप इसके अंदर एप्लीकेशन अंदर अपना क्रेडिट कार्ड जो है सेव करके रख सकते हैं। अगर आपको एट ए टाइम कहीं पेमेंट करनी है तो दोस्तों उसके अंदर भी आप कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसके अंदर जो मैक्सिमम लिमिट रहने वाली है वो रहने वाली है पाँच हज़ार रुपये। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ पाँच हज़ार रुपये ही आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप अनलिमिटेड ट्रांसफ़र करें तो दोस्तों इसके लिए आपको अपने घर के किसी और मेंबर का जो है आप और स्नैप पे अकाउंट बना सकते हैं और वहाँ पे भी दोस्तों आप जो है यही यूटिलिटी पेमेंट के करने के मेथड पे जाकर जो है आप क्लिक करके पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों अलग से आपको बता दूं कि आपने रेंट पेमेंट या किसी और पेमेंट के ऑप्शन को चूज़ नहीं करना है, आपने सिर्फ यूटिलिटी पेमेंट को ही चूज़ करना है, जिसके थ्रू दोस्तों आप काफ़ी आसानी से इसे कर पाएंगे और बिना किसी दिक्कत के। आप घर के अंदर तीन या चार अकाउंट भी अगर बना लेते हैं तो उनके अंदर भी आप अलग अलग जो है सेम क्रेडिट कार्ड से जो है पैसे ट्रांसफर अपने अकाउंट के थ्रू कर सकते हैं। इसका भी दोस्तों कोई चार्जेस नहीं लगने वाला। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।